अब यहाँ पर अपन बात करेंगे जो आज के दिन का ऑस्ट्रिया T10 का आज के दिन का दूसरा मैच होगा, जो खेला जाएगा Indian CC Vienna versus Vienna Eagles के बीच में। तो इस मैच की मैं आपको डेप्थ एनालिसिस करके दूंगा, बस आपको करना कुछ नहीं है, ये जो वीडियो है आपको पूरा वॉच करना है और अच्छे से सारे स्टैट्स देखने हैं, आपको सब चीज़ें यहाँ पर क्लियर हो जाएंगी। उससे भी ज़रूरी काम, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो और अगर आपने अब तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है, जो कि ये वाला टेलीग्राम चैनल है, इसको अगर आपने अब तक ज्वाइन नहीं किया है तो सबसे पहला काम आपको यही करना है, टेलीग्राम चैनल को ज़रूर से ज्वाइन कर लेना है। टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन होने का तरीका बहुत ही सिंपल है। आपको देखो यहाँ पर वीडियो के नीचे कुछ ऐसा लिखा हुआ आ रहा होगा, जैसे कि यहाँ पर मोर लिखा हुआ है, तो इस मोर पर आप जैसे ही क्लिक करोगे आपको नीचे यहाँ पर टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। और दूसरा आप कमेंट सेक्शन जो यहाँ पर दिख रहा है, यहाँ पर भी अगर क्लिक करोगे तो यहाँ पर भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। तो टेलीग्राम चैनल पर जुड़ने के दो तरीके हैं, एक तो टेलीग्राम चैनल का लिंक जो है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा कमेंट सेक्शन में सबसे पहले कमेंट में टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। दोनों जगह से आप टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो सकते हो। टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन होना ज़रूरी इसलिए है क्योंकि वहीं पर आपको फाइनल टीम, न्यू प्लेस के स्टैट्स और ऑफिशियल बैटिंग ऑर्डर मिलता है। यहाँ से आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन भी ज़रूर प्रेस कर लेना ताकि आपको आने वाली हर वीडियो सबसे पहले यहाँ पर मिल जाए। अब यहाँ पर हम बात करते हैं मैच के बारे में। तो ये जो मैच है 3 बजे स्टार्ट होगा, सेम ग्राउंड पर मैच है, आर्टिफिशियल विकेट है। एवरेज स्कोर यहाँ पर आप देखोगे तो 100 से 130 देखने को मिलता है। पहले बात कर लेते हैं ICCV की टीम की। इनकी टीम का पहला मुकाबला अभी चल रहा है, 4 में से 3 मैच इनकी टीम जीती है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग टीम है। ओपन करेंगे रंजीत सिंह और अहमद गानी ने लास्ट मैच में ओपन किया था। रंजीत सिंह बढ़िया प्लेयर है, तैंतालीस तैंतालीस चार नोट आउट तेरह जीरो विकेट है, इंपॉर्टेंट रहेंगे। अहमद गानी बैटिंग के साथ साथ आपको 2 ओवर की कंफर्म बॉलिंग देगा। 4 मैच में विकेट भले ही एक हो, लेकिन बल्ले से ग्यारह छः छत्तीस है और 20 T10 में इसके नाम एक सौ बयासी रन चौदह विकेट है, बत्तीस ओवर डाल के। मेहर चीमा के नाम तेईस उनतीस बत्तीस नोट आउट सैंतीस नोट आउट है। हरमीत सिंह है चौदह नोट आउट है पहले में, दूसरा मैच खेला नहीं, फिर नो बैटिंग है, फिर ग्यारह जीरो विकेट है। देखना होगा आज ना इनका एक बॉलर कम खेल रहा है, तो हो सकता है कि हरमीत सिंह जो अभी पहला मैच चल रहा है ना उसमें बॉलिंग करवाता नजर आए, और अगर ये बॉलिंग करवाता है और बैटिंग भी करता है तो बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाएगा। नो टी ट्वेंटी के मैच में तीन सौ सत्रह रन ग्यारह विकेट है सत्ताईस ओवर डाल के। अमन छाबरा भी आज का पहला मैच खेल रहा है, नो बैटिंग और चौदह नोट आउट है, नीचे बैटिंग करेगा तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है। सौरभ शर्मा पहले मैच में एक विकेट है, लेकिन उसके बाद में अगले तीनों मैच में इसको बैटिंग बॉलिंग यहाँ पर नहीं मिली थी। इंजर गुल अहमद जाई को भी यहाँ पर देखो 3 मैच में सिर्फ एक ओवर मिला था। दाऊद जादरान 2 विकेट निकाले थे लास्ट मैच में और बहुत अच्छा बॉलर है, इसको आप बिल्कुल टीम में रख के चल सकते हो। 2022 में 8 मैच में 126 6 विकेट है 15 ओवर डाल के। सौरभ लूथरा आएंगे यहाँ पर 3 मैच में यहाँ पर 2 विकेट्स हैं, 6 T10 में इसके नाम 4 विकेट्स हैं 5 ओवर डाल के। फिर आएंगे यहाँ से वहीदुल्ला जबरखिल जो कि पहला मैच खेल रहे हैं, एक मैच में 0 विकेट इनके नाम है 3 ओवर डाल के। और राजकरण सिंह भी पहला मैच खेल रहे हैं जिसके नाम डोमेस्टिक T10 में 3 मैच में 0 विकेट्स हैं। यहाँ से आप पिक कर सकते हो अहमद गानी, रंजीत सिंह, मेहर चीमा। नीचे से यहाँ पर आप रख सकते हो दाऊद जादरान और सौरभ लूथरा।
बाकी बेंच पर जो भी इनके प्लेयर्स हैं इनमें से कोई भी खेले उसके स्टैट्स आपको मिल जाएंगे। स्टार्टिंग के ओवर डालेंगे अहमद गानी और डेथ में आएंगे एस लूथरा, एच सिंह, दाऊद जादरान। सामने जो टीम है इनके वो है वियना ईगल्स की टीम, जिनकी टीम ने पाँच में से दो मैच जीते, तीन मैच हारे। ओपन करेंगे करणवीर सिंह और कुमुद झा। करणवीर सिंह की बात करूँ तो देखो लास्ट के दोनों मैच में हंड्रेड मारा है बंदे ने, बहुत ही तगड़ा बैटर है, साथ के साथ बॉलिंग भी करता है। पांच मैचेस में दो विकेट और बल्ले से चौवन, तैंतीस, सौ नोट आउट, एक सौ उन्नीस नोट आउट है। कुमुद झा है, लास्ट के तीन मैच से विकेट कीपिंग कर रहा है तो बॉलिंग नहीं करवा रहा, अदरवाइज ये भी बहुत अच्छा ऑलराउंडर है। विकेट इसके नाम एक है, बल्ले से यहाँ पर पंद्रह, तेईस, चौरासी नोट आउट, उनतीस, दस है। नवीद हुसैन बहुत अच्छा बॉलर है, चार मैच में छः विकेट और बल्ले से जीरो जीरो पाँच नोट आउट और सत्रह है। काजिम सैयद बॉलिंग ये भी लगातार करवा रहा है, चार मैचेस में इसके नाम दो विकेट्स हैं। सागर मेमन पहले मैच में इसको दो ओवर मिले जिसमें एक विकेट था, अगले दोनों मैच में इसको बॉलिंग नहीं मिली थी। हालांकि डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में ग्यारह मैच में ग्यारह विकेट है, लेकिन बॉलिंग नहीं मिल रही है। गुरविंदर सिंह को भी तीनों मैचों में ना तो बैटिंग मिली ना बॉलिंग मिली। जहांजेब अब्दुल रजाई को भी बैटिंग बॉलिंग कुछ नहीं मिली। अविनाश असुर्या, अब देखो इन्होंने पाँच मैच में ओवर डाले पाँच, जिसमें एक विकेट है, तो ज़्यादा बॉलिंग तो इनको मिली नहीं है, चाहो तो रख सकते हो। दाऊद सुर्खी है, देखो पहले मैच दो मैच में बॉलिंग नहीं, उसके बाद में अगले दो मैच में बॉलिंग मिली जहां पर चार विकेट थे, फिर आखिरी मैच में बॉलिंग नहीं, तो इनकी टीम में बॉलिंग मिलना कंफर्म नहीं है बॉलर्स को। यावर अब्बास लास्ट मैच खेला था, दो विकेट निकाले थे और अच्छा बॉलर है, डोमेस्टिक टी ट्वेंटी में तेरह मैच में ग्यारह विकेट्स हैं। साहिल भारती हैं, पाँच मैच में इसके नाम भी पाँच ओवर डाल के दो विकेट्स हैं। अब यहाँ से आप पिक करके चल सकते हो टीम में, देख सकते हो करणवीर सिंह, कुमुद झा, नवीद हुसैन, काजिम सैयद और नीचे से यहाँ पर रख सकते हो दाऊद सुर्खी और यावर अब्बास। बाकी बेंच पर जो भी इनके प्लेयर्स हैं इनमें से कोई भी खेले उसके स्टार्ट्स मिल जाएंगे। स्टार्टिंग के ओवर डालेंगे काजिम सैयद, करणवीर सिंह, नवीद हुसैन, डेथ में आएंगे नवीद हुसैन, यावर अब्बास, काजिम सैयद। एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका है कंप्लीट, चलेंगे डेमो टीम की तरफ, लेकिन उससे पहले अगर आपने अब तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए। चलते हैं यहाँ पर डेमो टीम की तरफ। बात करूँ यहाँ पर डेमो टीम की, तो डेमो टीम में मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से रखा है मेहर चीमा और कुमुद झा को, और बैटिंग सेक्शन से रखा है करणवीर सिंह, रंजीत सिंह, यावर अब्बास, और ऑलराउंडर सेक्शन से नवीद हुसैन रखें, जबकि बॉलिंग सेक्शन से अहमद गानी, दाऊद जादरान, सौरभ लुथरा, दाऊद सुर्खी और काजिम सैयद को रखा है। कैप्टन मैंने यहाँ पर करणवीर सिंह को किया है, वाइस कैप्टन कुमुद झा है। लेकिन ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम जो भी होगी वो टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक मैंने आपको बता ही दिया, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में आपको मिल जाएगा। तो thank you भाइयों, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर देना। Thank you.